देविड वोर्नर के फैंस के लिए एक बड़ी खबर है बोल टैंपरिंग के चलते बैंच जहिल रहे उस्ट्रेला के विस्पोटक बलेबास वोर्नर एक बार फिर मैदान पर वापसी करने को तयार है हलंकि उनकी यह वापसी अंतराश्ट्रिया मैच में नहीं बलकि T20 लीग म में खेल दे नजर आएंगे विनिपेग होक्स टीम ने उन्हें अपनी टीम में शामिल किया है 12 महीने का बैंच जहिल रहे डेविड वोर्नर मैदान पर वापसी के लिए बेहद रोमांचित है उन्होंने इंस्टाग्राम पोस्ट पर खुद को खरीदने के लिए जाएगा आपको बता दें कि इसी साल मार्च में स्टीव स्मित कैमरून बेंक्राफ्ट के साथ डेविड वोर्नर भी साउथ अफरीका के खिलाव खेले गए टेस्ट मैच में बोल टैंपरिंग करते पकड़े गए थे जिसकी वजह से इन पर एक साल का बैन लगाया गया है वहीं अंतराश्ट्रिय और प्रथम श्रेणी मैच खेलने पर भी रोक है हालांकि तीनों खिलाडी को लीग मैचों में खेलने की अनुमती है इस घटना की वजह से वोर्नर को आईपेल में भी खेलने से रोक दिया गया था